Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो एक और recipe के साथ मैं हाजिर हूँ। यहाँ पे आज लेके आई हूँ मसालेदार gobi Manchurian pakora. तो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले चाहिए हमें एक फुल गोभी। फूल गोभी के डंडलों को हटा देंगे जिस तरीके से मैं हटा रही हूँ। Then इसको छोटा छोटा गोभी के अंदर भी जो फूल होते हैं ना छोटे छोटे, उसको हमें अलग कर लेनी है। जैसे कि मैं आपको जूम करके अच्छे से बताती हूँ, कुछ इस तरीके से। जी हाँ, सारी गोभियों के डंडल हमें इस तरीके से निकालने, कुछ गोभी छोटी हो तो कुछ बड़ी। अब एक पैन में इसको ऐड करेंगे, पानी ऐड करेंगे, इसको थोड़ी देर कुक होने देंगे, थ्री टू फोर मिनट्स। एक बाउल लेंगे, उसमें ऐड करा है मैंने टू स्पून कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर के बाद यहाँ पे मैं ऐड करने जा रही हूँ टू स्पून मैदा। इससे इसका क्रिस्पी सा आएगा। फिर हम लेंगे चार पांच मिर्च, अदरक। अदरक बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब मिर्च और नमक इसमें ऐड करेंगे, जो हमारा मैदा और कॉर्नफ्लावर था। अब ऐड करेंगे हरी मिर्च और अदरक का पिसा हुआ पेस्ट। Now add करेंगे धनिया, पानी डालेंगे थोड़ा सा और इसको सबको मिक्स करेंगे अच्छे से। ध्यान रखिए बैटर ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ज़्यादा गाढ़ा। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे ऐड किया जा रहा है फूड कलर, चुटकी भर। ज़्यादा फूड कलर ऐड नहीं करेंगे, इससे एक हल्का सा कलर आ जाएगा। फूड कलर को मिक्स करने के बाद इसको अच्छे से हम लोग मिला लेंगे ताकि इसका कलर अच्छे से आ जाए। फिर उबली हुई गोभी के अंदर ये सारा बैटर मिक्स कर देंगे। ध्यान रखिए कि अगर आपको मसाले में थोड़ा सा ऊपर नीचे लगे कि हाँ बैटर कम है, तो आप ऊपर से मैदा मिला सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको चलते हैं तलने के लिए। तलते वक्त ध्यान रखिए कि आपकी जो आँच है ना ज़्यादा तेज़ हो और ना ज़्यादा कम। मीडियम आंच पे इसको पकाएंगे जब तक हमारे ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। इसको अच्छे से हम लोग सेक लेंगे कुछ इस तरीके से, जैसे आप देख पा रहे हैं। इसको दोनों साइड से इसी तरीके से सेक लेंगे और सेकने के बाद ये तैयार हो चुके हैं। कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा। और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसको आप चाय के साथ शाम को इवनिंग में खा सकते हैं आराम से। बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी पकौड़ा तैयार है। कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.